आज जो मूवी में आपके लेकर रहा हूँ इस मूवी का नाम है मेकिंग ओफ मूवी यह मूवी फ्रेंच मूवी है जो कि बहुत हो स्लैश है और डिस्टरबिंग मूवी है मूवी में आप देखेंगे कि कैसे एक सन्ट की आदमी अपना सपना पूरा करने के लिए किसी भी हंद तक चला जाता है कहने को तो स्लैश हर मूवी है लेकिन जब आप इस मूवी को देखेंगे तो आपको इसको गिरोना सच पता चलेगा अगर आप इसके आ ऐम ड फेमस फिल्मेकर बनना चाहता था लेकिन अब तक उसे अपने सपने पूरे करने का मौटा नहीं मिला था उसके पास नई को स्टूरी रायटर था उन नई को पूरृसर था जो कि उसके फिल्म को प्रूडीस कर सके लेकिन फाइनली उसने खुदी अपटेक पहले मुवी बना पीन पायवादिय थी और उस लोड़ी बास यह ती ती कि तोनी केमरा के सामने बाते कर रहा है जहाँ पर हो मूवी एक्टर और उसने मूवी को किस तरीके से बना है उसके बारे में हम सब भी आडिशन्स को बताने लगा था लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह थी कि टोनी पूजी तरह खून से सना हुआ था यहाँ धक्कि उसके टी-शिर्ट और पीछे वाल पर भी खून लगा हुआ था तो आकिर यह सब क्या था यह हमें टोनी की बातों से आगे पता चले है जहांपर टोनी ने अपना फिल्म बनाने का फैसला कर लिया था और इसके लिए उसने एक स्टोरिक खुदी सोच ली थी और उसके पास में जितने भी पैसे थे वो सब टोनी इस फिल्म पर लगाने वाला था क्योंकि उससे कोई प्रोडिसर नहीं मिल रहा था जो कि उसके फिल्म के लिए पैसे लागा ए वो उस् longest इन एक नया केमरा लेकर आता है और अपनी वाइफ करणा के पास में जाता है और उस से अपने फिल्मیں के बारे में सारी बाते बाता है लेकिन इए बात तूनकर कर टोनी पर बहुत गुस्ता होती है चूर्कि पहले ही टोनी इस फि ताकि उनकी financial condition ठीक हो सके लेकिन टोनी कहां काला की बात सुनने वाला था इस बात को लेकर दोनों के बीच में जगड़ा भी होता है फिर अगले दिन टोनी अपने गर का एक स्टोरूम केमरा पर रिकॉर्ड करने लगता है वहें पर वो अपनी मूवी की shooting भी करने वाला था उसी दिन उसके घर में कुछ एक्टर आते हैं जो कि उसकी फिल्में में काम करने वाले थे यह सब स्ट्रगलिन एक्टर थे और उन्हें भी आज तक किसी बड़ी फिल्में में काम करने का मौका नहीं मिला था तो इसलिए वे सबी टोनी के फिल्में में काम करने को लेकर खुश थे उन एक्टर्स का नाम था लीजा, लीजा का बुएफिट माइक और पीटर टोनी उनसे फिल्में के बारे में थोड़ी बहुत बाते करने लगता है लेकिन उनको ये बात तैजीब लग रही थी कि टोनी हर समय अपना केमरा ओन रखता था और उनके सभी बातों को रिकॉर्ड करता था टोनी तो उन्हें समझाता है कि ये सभी वीडियो वो फिल्में के आखिर में डाल देगा तो इसलिए वो उनकी मोमेंट को शूट कर रहा है अगले दिन टोनी अपनी फिल्में के लिए एक एक्टर से भी मिलता है जिसका नाम स्टिव था फिर उसके बाद में वो एक्टर का अलग-अलग इंट्रोडक्शन वीडियो में बनाता है इसके अगले दिन से टोनी अपनी शूटिंग स्टार्ट कर देता है और वो अपने फिल्मे के नाम रखता है Extracted the Devil, Dark Week माइक की ये पहली फिल्म होने वाली थी तो इसलिए वो एक्टिंग में थोड़ी बहुत गलतिया कर रहा था लेकिन टोनी उसे ठीक से स्टोरी समझाता है और वे लोग अपने फिल्मे के शूटिंग कंटिन्यू करते है लेकिन कहीं न कहीं टोनी को ऐसा लग रहा था कि उसके फिल्म इतनी अच्छे नहीं बन रही है और आखिर उनकी इतनी बोरिंग फिल्म कोई क्यों देखेगा उसे फिल्मे में कुछ चेसे चेस डलने चाहिए जिसे देखने के लोग मजबूर हो जाए उस रात टोनी अपनी वाइफ कारला को उसके फिल्म के अब तक की शूटिंग के बारे में बताता है लेकिन कारला अवी भी उसके फिल्म बनाने की बात को लेकर खुश नहीं थी घर के सारे खड़चे भी वो खोदे उठा रही थी टोनी कोई भी काम नहीं करता था उसे पता था कि टोनी के फिल्म नहीं चले गी उन ना ही उसके पास में उन एक्टरस को देने के लिए पेसेत है लेकिन फिर भी टोनी उस फिल्म को बनाने में अपना टाइम बरबाद कर रहा था टोनी उन सबी की बातों को आजकर रिकॉर्ड करना लगा था और इनी सब बातों को लेकर दोनों के बीच में बहुत जगड़ा भी होता है सीन कट होता है और अगले दिन टोनी फिल्म के एक पार्ट के लिए लोकेशन देख निकले जाता है जो कि एक फॉरिस्ट लाके में थी और इस लोकेशन में वो किसी भी एक्टर को लेकर नहीं जाता है और यह सबसे अज़ीब बात थी कि इस लोकेशन में वो किस के साथ में और क्या शूट करने वाला था उसके बढ़ टोनी फिर से एक्टर के साथ में शूटिंग करने में लग जाता है लेकिन यहाँ पर टोनी और स्टीव का किसी ने किसी बात को लेकर जगड़ा हो रहा था लेकिन फिर भी वो दोनों अपने गुस्ते को कंट्रोल करके शूटिंग को कंटीनू करते हैं टोनी भी स्टीव को फिल्म में से निकाला ने चाहता था क्योंकि इस समय पर टोनी को जितना उनके ज़रुत थी उनका टोनी को उतने ज़रुत नहीं थी रात के समय टोनी अपनी वाइफ काला को अब तक जो भी फिल्म के शूटिंग हुई है उन्हें दिखाना चाहता था लेकिन इसको लेकर भी दोनों के बीच में जगड़ा हो जाता है और काला खुद को बातरुमें बंद कर लेती है कुछी देर में टोनी उससे माफी माँगता है और उससे रूम के भार वुलाता है लेकिन जब काला डोर नहीं खुलती है तो टोनी डोर का लॉग तोड़ देता है और काला को गसीटते हुए बातरुम से बाहर निकलता है और एक हैमर से उसका एक हाथ बुरी तरीके से तोड़ देता है कारला दर्द के मारे तलब रही थी लेकिन टोनी को उसके उपर ज़रा भी देने ही आ रही थी और उल्टा वो हैमर से कारला के सर परवार करके उसके सर बुरी तरीके से क्रश कर देता है फिर टोनी इस सी हालत में कारला की डेट बोडी के साथ में भी करता है और यह सब वो अपने कैमरा पर रिकॉर्ड भी कर रहा था अब कारला की डेट बोडी को वहीं पर छोड़कर टोनी पीटर को कॉल करकर एक रेस्टराण में मिलने के लिए बुलाता है और दोनों वहाँ पर बेट कर फिल्मे के बारे में बाते करते हैं पीटर को फिल्मे की पूरी स्टोरी जानना थी और टोनी की स्टोरी कम्प्लीटी नहीं थी इस बात को लेकर दोनों की बीच में आर्गिमेंट भी होती है टोनी को अभी भी होश नहीं था कि उसने एक फिल्मिक के चक्कर में कारलो को मार दिया है फिर अगले दिन टोनी कारला की वोड़ी के चोटे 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 टुकड़े करके एक बेग में वरकर अपनी कार मोँ से रख देता है टोनी फिर एरिक नाम के एक लड़के से मिलता है जो कि उसकी पूरी फिल्म को एडिट करने वारा था उससे बात करने के बाद में टोनी सब भी एक्टर को अपने घर पर शुटिंग के लो बलाता है वापन लिज़ा और पिटर जब अपनी लाइन्स की प्रैक्टिस कर रहे थे तो उनको लाइन्स पढ़कर हसी आ रही थी इस बात पर टोनी को गुस्ता आता है और पिटर से जगड़ना लगता है पीटर भी घुस्से में टोनी की फिल्म को छोड़कर वहाँ से चलायाता है क्योंकि वैसे भी उसका रोल बहुत है चोटा था और उसको पेसे भी नहीं मिल रहे थे फिर पीटर के जाने के बाद में टोनी माईको लिजा के साथ में अगे की शूटिंग करने लगता है लेकिन यहाँ पर भी दोनों बाहर पर गलते हैं कर रहे थे तो इसलिए टोनी माईक को लिविंग रूम में बेटने को कहता है ओ लिजा को अपने साथ में बादरूम में लेकर जाता है ताकि वो बादरूम में जाकर अपनी लाइनस को प्रेक्टेस कर सके लेकिन बात्रों में जाने के बाद टोनी लिजा को नेकेड होकर बात्रटब में दाने को कहता है लेकिन ऐसा कोई भी सेन फिल्में में नहीं था और उपर से लिजा कभी बन्यूट शिट नहीं करना चाहती थी तो इसलिए वो टोनी को सीधे सीधे इसके लप मना कर देती है और तब टोनी लिजा के साथ में जब्रदस्टि करने की पूशिश करता है लिजा जब टोनी को रोक रही थी तो वो उसके उपा हाथ उटा देता है और वोसे बालों से पकड़कर उसका सर बात्रप के पानी में डाल देता है जिससे कि कुछी टाइम में दम गुटने की वज़े से लिजा की मौत हो जाती है और उसके बड़ टोनी लिजा की डिप बोडी का भी दूप करता है फिर वो केचन में जाकर हैमर और कुछ टूल्स बातरूम में लेकर आता है और उन टूल के हेल्प से लिजा के सर को काटने फोडने और डिस्ट्रॉय करना लगता है यहाँ पर माइक को नहीं पता था कि बातरूम में उसकी गल्फरिंड के साथ में क्या हुआ है बहुत दे तक लिजा बातरूम से नहीं आती है तो इसलिए वो खुद लिजा को देखने के लिए बातरूम में चला जाता है और वहाँ पर लिजा की डेट बोड़े के साथ में टूनी को देखकर सब कुछ समझ जाता है फिर माईक टोनी के घर से भागने के कोशिश करता है लेकिन उससे पहले ही टोनी एक हैमर से माईक के सर फोड़ कर उसे जान से मार देता है दोनों को मारने के बाद में टोनी पुरे बाथटप को प्लास्टिक से ढग देता है वो दोनों के dead body के तुकले करना लगता है और सबी चीज़ों को वो अपने केमरा में record कर रहा था साथी टोनी माइक के dead body के तुकलों के अलग-अलग पार्ट के साथ में कर रहा था उपर से वो माइक के intestine से human waste निकाल कर उसे खा जाता है जो कि बहुत गिनोनी चीज़ थी ये चीज़े टोनी को भी गिनोनी लग रही थी लेकिन फिल्म को पूरा करने के लिए उसना सारी हदे पार कर ली थी फिर वो दोनों की body parts को plastic bag में pack करता है और उसके बाद में वो अपने केट को घर के दिवाल पर पटक पटक कर मार डालता है उसके केट अभी भी जिन्दा थी और वो अभी भी तड़प रही थी और तब टोनी ओवन को केट के उपर फेक कर उससे फुरा कतम कर देता है और फिर टोनी उसकेट की date body के साथ में टेप करता है फिर कुछ दिर के बाद टोनी पीटर को समझा कर उससे माफी मांकर उससे अपने गर में बुलाता है पहले तो पीटर से नॉर्मली बात करने लगता है लेकिन जो पीटर का ध्यान पटकता है तो टोनी हैमर से उसके सर पर वार करके उससे भिवोश कर देता है अब कुछ देर के बार में वो तपड मार कर पीटर को होश मिलाता है और उसने पीटर को रूम में बांद कर रखा था और उसके मूँ में भी उसने टेप लगा दे थी ताकि पीटर चिलाना सके साथी उसके पेर के बीच में भी एक लकड़ी टोनी न रखती थी ताकि पीटर जरा भी अपने पेर को हिलाना सके फिर अप टोनी हैमर से एक एक करके पीटर के दोनों पेर को क्रश कर देता है और फिर हैमर से ही उसके सर पर बार बार वार करके उसे जान से मार डालता है पीटर के मर जाने के बाद में टोनी उसका सर काट कर उसकी बॉड़ी से उसे अलग कर देता है और बाकी की dead body का व रिम पकना लगता है तब ही उसको 스टीव का call आता है और तब टोनी उसे अपने घर में बुलाता है कुछ देर के बाद में स्टीव वाँ पर आता है और उससे movie की shooting के बारे में पूछता है इसका टोनी के पास में कुई जवाब नहीं था Steve का कौल आता है उस तब Toni उसे अपने घर में बुलाता हैえー कुछ देर के बाद में एक पर आता है और मुवी की शूटिंग देबारे में पूछता है कि इसका टोनी के पास बढ़े कोई जवाब नहीं था तो इसलिए मुक्छा देखकर टोनी हैमर से स्टीव के सर पर वार करके उससे ब्योश कर जाता है फिर वो स्टीव के सारे कपड़े उतार कर उससे चेयर पर बान देता है और जब स्टीव को होश आता है तो खुद को ऐसे अलत में देखकर बूते ज़्यदा डर जाता है उपर से टोनी अपने हाथ चैंसों लेकर खड़ावा था इस्टी कुछ समझ पाता उससे पहले टुनी चैंसों से स्टीव के फेस को कट करना लगता है जिससे की स्टीव बहुत दड़ा पराता अब टुनी इस्टीव के ऊपर कैसरे टूल यूस करता है और उसे टोर्चर करता है लेकिन आखिर में वो ड्रिल मशीन से स्टीव के सर पर होल करके उसे जान से मार डालता है फिर वो स्टीव की डेट बोडी का भी करना लगता है कुछ देर के बाद में टोनी उन से भी डेट बोडि के तुकड़ों को कार मिलेकर उसे जंगल वाई लोकेशन पर जाता है जिससे वो कुछ दिन पहले अकले देखने गया था वही पर वो उन से भी डेट बोडि को दफना देता है और उनके ग्रेवस पर एक एक जाड़ों लगा देता है तब ही उसे याद आता है कि एरिक भी इस मूवी का पार्ट है क्योंकि वो तो मूवी का एडिटर है तो इसलिए टोनी एरिक के घर जाकर हैमर से उसे पीट पीट कर उस जान से माँ डलता है अब टोनी उसकी वो डेट बॉड़ी को बागियों के साथ में उसी लोकेशन पो दफना देता है फिर सब काम खतम होने के बाद में टोनी वही पर लिजा के कटा हुए सर को लेकर उसमें अपना प्रावेट पार्ट डालकर उसका रेप करने लगता है और आखिर में वो उनके ग्रेव के सामने बेट कर प्रे करता है इन सब के बाद में मूवी उसे सीन पर शिफ्ट हो जाती है जहांपर टोनी कौन से बरावा था और वोई टेशेट पहन कर वो अपनी फिल्में के बारे में बता रहा था अब तक टोनी पुरा पागल हो चुका था उसे ये तक होश नहीं था कि उसने अपनी फिल्म मेकिंगा सपना पूरा करने के लिए कितने लोगों की जान ले लिए लेकिन वो इस बात से कुछ था कि ये फिल्म हर कोई देखने वाला था जिस तरह उसने मूवी के लिए लोगों के असली में मडर किये थे उसे लोग कभी भी नहीं भूर पाएंगे और अखिर में टोनी खुद के सर पर गोली मार कर खुद की जान ले ले लेता है चुकि वो नहीं चाहता था कि इस फिल्मों से जुड़ा हो कोई भी व्यक्ते जिन्दावचे मूवी के लास्ट सीन में हमें फिल्मे के एक्टर का इंटर्वी दिखाय जाता है जो कि टोनी के फिल्मे में काम करने के लिए बहुत है सभी को लगा था कि अब उनके सभी सपने पूरे होंगे लेकिन उनने क्या पता था कि एक संकी फिल्मेकर अपने सपने के चकर में उनकी बेरहमी से जान ले लेगा और इसे के सफ में ये मूवी ये परेंड हो जाती है तो दोस्तों मेकिंग ओफ एक बहुत असलेशर और डिस्टरबिंग मूवी है जिसमें एक संकी डायक्टर होता है और वो एक ऐसे मूवी बनाना चाता है जो कि दुनिया की सबस्ते टेरिफाइंग मूवी हो ये मूवी बनाना उसका अपना सपना था लेकिन उसके पास में मूवी बनाने के लिए पेसे नहीं थे वो अपनी सेविंग से मूवी बनाने के सामान लेकर आता है और कुछ स्ट्रगलिन एक्टर को हायर करता है अपनी मूवी में काम करने के लिए लेकिन एक्टर को नहीं पता था कि वो जिस मूवी में काम करने वाल है उस मूवी के अंत में उन्हें मरना पड़ेगा चुकि टोनी ये नहीं चाहता था कि इस मूवी में काम करने वालो कुछ भी वक्ति जिन्दा बचे और उसने हर उस आदमी को मार दिया जो भी इस मूवी का पार्ट था या जिसे भी इस मूवी के बारे में बता था और कुछ इस तरीके से उसनों दुनिया की सबसे terrifying movie बनाई तो दोस्तों क्या Tony ने अपना सबना पूरा करने के लिए ये काम ठीक किया ये गलत किया नीचे comment में ज़रू बताना उस साथ में ये भी लिखते जाना कि आप लोग कहां से इस वीडियो को देख रहे हैं ताकि मुझे भी पता चले कि मेरे वीवर्स कहां कहां से मुझे देख रहे हैं तो चलिए मैं आपके लिए एक और अगला वीडियो जल्दी लेकर आने वाल हूँ जो कि इससे व्यादा disturbing movie पर होगा तो अब मैं आप से मिलूँगा अगले वीडियो में